देखिए एक छोटी सी अनाउंसमेंट है फंक्शंस चैप्टर को लेकर के, ठीक है ना। ये जो अनाउंसमेंट है ये है फंक्शंस चैप्टर को लेकर के, ठीक है ना। फंक्शंस की शुरुआत शिवम सर ने की है और शिवम सर ने पूरा फंक्शन आप लोगों को सिखाया है और फिर हम दोनों ने ही लिमिट्स, कॉन्टिन्यूटी और डिफरेंशिएबिलिटी में लिमिट्स के साथ शुरुआत की है। फिर कॉन्टिन्यूटी हम पढ़ाएंगे, डिफरेंशिएबिलिटी करवाएंगे, ऐसे करते पूरा मैथमेटिक्स कवर करेंगे, ठीक है। मेरा भी सारा लेक्चर्स आएगा और शिवम सर का भी सारा लेक्चर्स आएंगे सारे चैप्टर्स के लिए। लेकिन फंक्शंस में कुछ बच्चों को ये है कि कंफ्यूजन की फंक्शंस में मेरे लेक्चर आएंगे कि नहीं आएंगे, उसके रिगार्डिंग एक अनाउंसमेंट है जो मैं आपको कुछ इन्फॉर्मेशन सोचा मैं आपसे मिल करके दे दूं। फंक्शंस में एक लेक्चर ही मैंने आपको दिया है, सारे लेक्चर्स देने वाला हूं। फंक्शंस में बारीकी से लेकर के रिक्वायर्ड लेवल तक सारी बातें बताते हुए फंक्शंस की पूरी कंप्लीट लेक्चर सीरीज आपको हैंडओवर की जाएगी। फंक्शन में सबसे पहले लेक्चर में मैंने आपको फंक्शंस के बेसिक्स सिखाए थे और चार टाइप के फंक्शन बताए थे। अगले लेक्चर में बाकी टाइप्स के फंक्शन बताऊंगा एंड ऐसे करते हुए हम आगे बढ़ते चले जाएंगे। पहले तो हम इनिशियल लेक्चर्स में डिफरेंट डिफरेंट फंक्शंस को जानेंगे, उनके डोमेन, रेंज, ग्राफ और प्रॉपर्टीज को जानेंगे। अभी जो हमारे फंक्शन बचे हुए हैं, फ्रैक्शनल पार्ट फंक्शन बचा हुआ है, ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन बचा हुआ है, लोगैरिथमिक फंक्शन बचा हुआ है, पॉलिनोमियल फंक्शन बचा हुआ है, आइडेंटिटी फंक्शन बचा हुआ है। इन फंक्शंस को डिटेल में सीखेंगे। जब हमारे सारे बेसिक टाइप के फंक्शन कवर हो जाएंगे, उनके डोमेन, रेंज, ग्राफ कवर हो जाएंगे, उसके बाद फिर हम क्लासिफाई करेंगे फंक्शंस को, क्लासिफिकेशन ऑफ फंक्शंस पढ़ेंगे। जैसे ओड इवन फंक्शन क्या होता है, ऑन टू इनटू फंक्शन क्या होता है, वन वन मैनी वन फंक्शन क्या होता है, पीरियोडिक एपीरियोडिक फंक्शन क्या होता है, होमोजेनियस नॉन होमोजेनियस क्या होता है, इंप्लिसिट एक्सप्लिसिट फंक्शन क्या होता है, फंक्शनल इक्वेशन क्या होती हैं, ग्राफ कैसे ड्रॉ करते हैं, ट्रांसफॉर्म कैसे करते हैं ग्राफ को, सारी बातें आपको फंक्शन की लेक्चर सीरीज में बताई जाएंगी। और फंक्शन को बिल्कुल बेसिक से हायर लेवल तक मैंने कवर किया हुआ है। फंक्शन का जो एडवांस लेक्चर होगा बता दूंगा, ये एडवांस लेक्चर है। बेसिक लेक्चर, बोर्ड लेक्चर्स होंगे वो आपको बता दिए जाएंगे। पूरा बोर्ड कवर करवाऊंगा, जेईई मेंस कवर करवाऊंगा, एडवांस जेईई एडवांस के लेक्चर भी आपको दे दूंगा। फंक्शन में आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, मेरी टेंशन है आपके पास फंक्शन को सही तरीके से पहुंचाना। फंक्शन जो है पूरी लेक्चर सीरीज में आपको बहुत शानदार ढंग से सिखाया जाएगा और अगर आपने सारे लेक्चर फंक्शन के अटेंड कर लिए तो मस्ती छा जाएगी एकदम कैलकुलस में, ठीक है। अब हम लोग जो है लिमिट्स चैप्टर के साथ शुरुआत कर चुके हैं, तो लिमिट्स जब मैं सिखाऊंगा आप ये टेंशन ना लेना कि भाई फंक्शन नहीं आता तो लिमिट्स को सीखने में थोड़ी बहुत परेशानी होगी, बिल्कुल नहीं होने वाली। मैं लिमिट्स इस प्रकार से बताता हूं कि फंक्शन की आपको बिल्कुल भी नॉलेज नहीं है तो भी आप लिमिट कंप्लीटली सीख लोगे, तो आपको बिल्कुल टेंशन नहीं लेनी। लिमिट्स के जितने भी लेक्चर्स हो रहे हैं, फंक्शन अगर आपको कुछ भी नहीं आता, लिमिट्स पूरा समझ में आएगा, कॉन्टिन्यूटी पूरा समझ में आएगा, डिफरेंशिएबिलिटी पूरा समझ में समझ में आएगा। सो एक पॉइंट एकदम क्लियर है कि लिमिट्स के लेक्चर्स पे लिमिट्स को समझने में फंक्शंस अगर थोड़ा बहुत आपका नहीं भी आता है तो भी परेशान नहीं होना है, लिमिट्स आपको अच्छे से समझ में आएगी, कॉन्टिन्यूटी डिफरेंशिएबिलिटी आपको अच्छे से समझ में आएगी, ठीक है। लेकिन अगर फंक्शन चैप्टर पे पकड़ अपनी मजबूत है, ऑब्वियस सी बात है इन चैप्टर्स पे एडवांस लेवल की पकड़ बन जाएगी और आगे आने वाले जो चैप्टर्स हैं कैलकुलस के उनमें बहुत शानदार पकड़ बन जाएगी। तो फंक्शन चैप्टर तो बेस है कैलकुलस का, उसको तो आना चाहिए ही, जरूरी है वो आना, ठीक है। लेकिन लिमिट्स जो है वो आप फिर भी पूरा सीख सकते हैं। मैं इसी तरीके से तुमको बताऊंगा कि आपको कोई परेशानी ना हो। दूसरी बात यह है कि फंक्शन के लेक्चर कब आएंगे जी, कब तक खत्म होंगे जी, बहुत सारे इस तरीके के डाउट्स आपको होंगे। फंक्शन के सारे लेक्चर आने वाले हैं, आज से ही आपके पास फंक्शन के लेक्चर पहुंचना शुरू कर देंगे, ठीक है। मेरी कोशिश है कि आज शाम से ही आपके पास फंक्शन के लेक्चर आने शुरू हो जाएं। आज आएंगे, कल आएंगे, परसों आएंगे, तरसों आएंगे, रोज आपको फंक्शंस के लेक्चर मिलने वाले हैं। साथ में डीपीपी मिलेगा, फंक्शन के लेक्चर करो, डीपीपी करो, मस्त हो जाओ। उसके बाद सारे बोर्ड के सवाल ठीक कर दोगे, जेईई मेंस के सवाल ठीक कर दोगे, थोड़ी और प्रैक्टिस कर ले एडवांस के सवाल भी उड़ा दोगे। बात समझ में आ रही है आपको? तो लेक्चर कब से आएंगे जी? आज से आना शुरू हो जाएंगे शाम से, ठीक है। कल भी लेक्चर आएंगे, कंटिन्यू रहेंगे लेक्चर, ठीक है। सारे फंक्शन के लेक्चर सीरीज आपको मिल जाएगी। कोशिश मेरी ये है कि कुछ दिनों आपको दो दो तीन तीन लेक्चर दे करके जल्दी से जल्दी फंक्शन के लेक्चर अवेलेबल करवा करके फंक्शन चैप्टर को फिनिश किया जाए। इस वीक में फंक्शन चैप्टर तुम्हारा खत्म कर दूंगा, कोशिश करूंगा जल्दी से जल्दी फंक्शन इस वीक के खत्म होने से पहले फंक्शन खत्म हो जाए। इस वीक में और फंक्शन में फंक्शन पहले खत्म करने का मेरा प्रयास है, ताकि सारे लेक्चर आपको अवेलेबल करवा दिए जाएं और फंक्शन चैप्टर पे आपकी पूरी पकड़ बना दी जाए, कैलकुलस की मजबूती से आपके साथ शुरुआत की जाए। तो I hope आपके कुछ कुछ जो डाउट्स थे क्लियर हो गए होंगे, ठीक है। फंक्शन की सारी लेक्चर सीरीज आपको अवेल करा दी जाएगी, फंक्शन पे पूरी पकड़ आपकी बनवा दी जाएगी, लेकिन फंक्शन के साथ साथ आप लिमिट्स को करना ना भूलें। लिमिट्स आपकी पहली प्रायोरिटी होनी चाहिए। लिमिट का लेक्चर अटेंड करें, उसका डीपीपी करें, प्रैक्टिस करें, और उसके बाद फिर समय रहता है फंक्शन के लेक्चर्स को देखें। समय तो आपके पास होना चाहिए, पूरा समय पढ़ाई पे ही लगा देना है आपको, मैक्सिमम समय पढ़ाई पे ही लगा देना है, क्योंकि यही पढ़ने का सही वक्त आया है और इसमें एकदम पूरा झकझोर कर देनी है अपनी मेहनत को। और फंक्शन की जो लेक्चर सीरीज है उसको अपन आ, उसको भी अटेंड करते हुए चलेंगे, लेकिन लिमिट्स की को जो है वो फर्स्ट प्रायोरिटी रखते हुए दिन का पहला लेक्चर तो अपने को लिमिट्स का देखना है, उसके बाद अपने को फंक्शंस के लेक्चर भी देखने हैं, ताकि अपना फंक्शन में भी आ, अगर कुछ डाउट्स है तो एकदम स्ट्रोंग हो जाएं, ठीक है। सो I hope आपको कोई और कंफ्यूजन नहीं होगा। फिर भी अगर कोई कंफ्यूजन है तो आप मुझ तक पहुंचाएं और अनाउंसमेंट के जरिए मैं आप लोगों से इसी प्रकार की मुलाकात करता रहूंगा। और इस तरीके के कुछ स्टडी प्लान्स के बारे में बात हुई, किसी चैप्टर के बारे में, चैप्टर प्लानिंग की बात हुई, एग्जामिनेशन के बारे में कुछ कुछ अगर आपको बताना होगा तो बात मैथमेटिक्स की करें तो मेरी आपके साथ मुलाकात चलती रहेगी। ये पहली अनाउंसमेंट है, इस प्रकार की अनाउंसमेंट के थ्रू मैं आपसे मिलता रहूंगा। सो आज के लिए I hope जो मैं बताने आया था वो क्लियर होगा। सो मिलते हैं अगली बार।